हाई गाईज वाट्स अप पुश्प्राजदेर है स्टैक 23 मच चाहेंगे वरकेट नो गेम चेंजर दोस्तो और जो आज की वीडियो का जो टॉपिक है उसमें आप लोग को बताना वाला हूं जीटीएफ और आप अपने फोन में कैसे खेल सकते हैं ठीक है तो काफी वाइरल ह होता है यह वीडियो यार मतलब आप लोग जानते हैं कि जीटीए फोर जो है मोबाइल में आप कैसे खेल पाएंगे आज मैं आपको डीटेल्ड वीडियो बताने वाला हूं वीडियो को पुरा एंड तक देखिएगा और इसके बाद आपको कहीं नहीं भटकना पड़ेगा मैं आपको दावा दे के बोल सकता हूं इसके बाद ना आप सर्च करना छोड़ दोगे जीटीए फोर को इन मोबाइल में ठीक है और आज आपका जो है solution मैं निकाल दूँगा ठीक है तो प्लीज वीडियो को यार गाईस एंड तक देखिए गा ठीक है तो सबसे पहले अगर हम लोग सर्च करते हैं कुछ भी जीटीए फोर के उपर तो सबसे बड़ा जो एक चीज है सबसे फेक चीज है दोस्तों सबसे पहले आती है स्किप एज वेरिफिकेशन अब उनमें कुछ यूटूबर ग्यान देते हैं कि स्किप एज का आप लोग एप डाउनलोड करें उसके बाद जैसी होगा इसके पेज मतब आप जैसी डाउनलोड कर लेंगे उसके बाद जब इस्टॉल करके उसको प्ले करना चाहेंगे तो कितना है GTA 4 का? GTA 4 का जो installation setup size है वो है 7.48 GB का around इतना ही है ठीक है? तो GTA 4 7 GB का game है और आप लोग सूचते हैं कि आप उसे phone में खेल पाएंगे ठीक है? अच्छा सोच रहे हैं, सही सोच रहे हैं क्योंकि आज कल technology इतनी उपर है ना कि बंदा कुछ भी सोच सकता है अब बात यहा यहाँ पर आती है कि आप लोग को दोस्तों देखने को मिलेगा कि GTA 4 में आपको कोई APK देता है प्लस mod भी दे रहा है प्लस OBB भी दे रहेता है ठीक है? तो जो APK फाइल होती है वो तो real होती है जिससे लगता भी है कि higher GTA 4 की game सच है उसके बाद जब वो OBB डाउनलोड करता ह उसका size भी दिखाता है कम से कम 1.19GB है 1.18GB है दोस्तों बिल्कुल सही बात कर रहा हूं आप प्लीज सुनते रहे इस वीडियो को तो दोस्तों चिनके पास net नहीं होता है जिनके पास time की कमी होती है वो इतना सर्च करके वो game को download मारता है वो download करता है 1.17GB और उसके बाद उस सकति हो इतने पसंद है में go game की मेंgle को जब मिलना तो मे जो है वो mobile के लिए एक ही वे है खेलने का सिर्फ ओर सिर्फ एक वे है अभी तक फिलाल जो है एक वे है वो है आप अपने PC से Connect करके उसे खेल सकते है यानि 對 आप लोग फोन में नहीं खेल पाएंगे फोन में खेल पाहएंगे फोन कंप्यूटर से या फिर अपने पीसी या फिर लैप्टॉप से कनेक करके एक कोई उनका एमिलेटर होता है उसके वज़े से जो आप खेल सकते हैं बहुत से दोस्तों एडिटर है यूटूब में पूरी स्क्रीन में दिखा देंगे आप लोग को की हैंडल और बनावा मैं यहां से कंट्रोल कर रहा हूं और गीटी फोर चलाके भी दिखा रहे हैं सब फेक है दोस्तों मेरा में मोटी चो वीडियो को बनाने का यह है आप लोग को सही रहा बताना जिससे आप लोग 10-10 गंटा एक एक गंटा दो दो गंटा टाइम वेस्ट करते हैं अपना सर्च करकर के कि जीटी फाइफ जीटी फोर हम फोन में खेल सकते हैं कि नहीं खेल सकते हैं जितना आप सर्च करते हैं कोई नया गेमर होता है न वो समझ जाता दोस्तों कि हाँ यार की मुझे नहीं मिल पा रहा ह गेम जो मेरे को चाहिए वो मेरे को गेम नहीं मिल पा रहा है तो आप लोग को यही करना है अभी जब यह official announcement होगी तो मैं अपने channel में आपको बता दूँगा कि GTA 4 निकल जोगा है मुबाइल के लिए तब आप download कर पाएंगे अभी इसका जो मैं सच जो है वो यह मैंने आपको बताया है इस वीडियो को जो गलत में लेगा वो ले ले कोई बात नहीं लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ यह सच बात है GTA 4 आप लोग अभी phone में नहीं खेल सकते हैं ना ही इसका कोई APK निकला है, ना ही इसका कोई OBP निकला है, इसलिए मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बोल दिया था, कि आज के बाद आप कभी नहीं भटकोगे GTA 4 के लिए YouTube पे, और ना ही किसी फाइल पे, जब ये निकलेगा ना, तो official announcement मिल जाएगी आप लोग को देखने को, जिससे आप जो है तब खेल पाएंगे, ठीक है, तो आशा करता हूँ, ये वीडियो को आपने समझा होगा अच्छी तरीके से, इसको वीडियो को गलत मत लीजेगा, इस वीडियो को बिल्कुल positive way में लीजे, आप लोग को सच से, मैंने वाकिफ कराया आप लोग को सच आज का क्या है GTA 4 को लेके, बहुत सी अफ़वाएं आती है, GTA 4 खेल सकते हैं, ठीक है, तो आशा करता हूँ, वीडियो अच्छी लगी होँ, वीडियो अच्छी लोग प्रीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, गेम चेंजर चैनल को और बने रहे ऐसे हमारे साथ, थैंक्स वोचिंग,